नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों असिस्टेंट प्रोफेसर 2020 के थर्ड पेपर यानी कि general paper general studies of Rajasthan जो कि सभी के लिए अनिवार्य है, उसके सिलेबस का दोस्तों एक भाग स्पोर्ट्स Current Affairs समसामयिकी घटनाएं, उसके बारे में दोस्तों ये पांचवा पार्ट है। इससे पहले वाले अगर चार पार्ट जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल आपने नहीं देखे हैं, जिसमें हमने नवंबर से लगा के मई तक के Current Affairs को, स्पोर्ट्स Current Affairs को कवर किया दोस्तों, वो नहीं देखे हैं तो उन सभी के लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप अवश्य उन सभी को देख लीजिएगा क्योंकि एग्जाम के नज़रिए से काफ़ी यूजफुल रहते हैं। दोस्तों कुछ एक कमेंट मैंने ऐसे भी देखे कि राजस्थान के ही स्पोर्ट्स करंट अफेयर आएंगे, तो दोस्तों वो कमेंट्स तो आप भी समझ सकते हो कि केवल राजस्थान के करंट अफेयर तक तो समझ आता है क्योंकि उसमें राजस्थान का भी एक पोर्शन दिया हुआ है करंट अफेयर समसामयिकी में, लेकिन दोस्तों राजस्थान के स्पोर्ट्स Current Affairs आप समझ सकते होंगे कि फिर क्या ही होंगे, तो एक आधा प्रश्न ही शायद ही बनेगा। तो इसीलिए ऑल ओवर वर्ल्ड, इंडिया और राजस्थान तीनों के ही स्पोर्ट्स करंट अफेयर जो है आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं। और इसके साथ साथ पर्सनस एंड जो पीपल्स हैं जो इन न्यूज़ रहते हैं, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल जो है बैकग्राउंड से हों या फिर स्पोर्ट्स बैकग्राउंड से हों या फिर आपके जो दोस्तों एक्टिंग वगैरह उस बैकग्राउंड से हो, या अवार्ड्स वगैरह जो मिलते हैं उन सब में सबसे संबंधित होते हैं, तो वो भी all over the world, India and Rajasthan किसी से भी दोस्तों वो क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप ये ध्यान रखिएगा। तो केवल राजस्थान के करंट अफेयर स्पोर्ट्स आपको नहीं पढ़ने हैं, कहीं से भी पढ़ो चाहे, न केवल इस वीडियो से, आपको सभी ऑल ओवर स्पोर्ट्स की घटनाएं जो है पता होनी चाहिए पिछले छः महीनों से लगा के एक साल तक की। तो जब तक एग्जाम होगा तब तक अपने भी सात आठ नौ महीने का कवर हो ही जाएगा मिनिमम। तो इसके बाद दोस्तों अगला जो पार्ट आने वाला है वो इस मंथ के एंड या शायद अगले मंथ आएगा, क्योंकि उसमें मैं जून के भी करंट अफेयर साथ में रखना चाहता हूँ। इसमें क्या होता है कि जिस महीने करंट अफेयर होता है उसके पहले वाले सारे महीनों के कवर किए जाते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि जून का शायद वो वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाए, लेकिन दोस्तों उसमें जून के भी करंट अफेयर मैं कवर करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि विजडन मैगजीन द्वारा दशक 2010 से 20 तक का जो सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर है वो किसे चुना गया है? महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर या फिर रोहित शर्मा। तो विजडन मैगजीन दोस्तों बहुत पॉपुलर मैगजीन है इंटरनेशनल लेवल पे, तो उसमें सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर जो चुना गया दोस्तों विराट कोहली को चुना गया है। पिछले एक वर्षीय प्रदर्शन के आधार पर सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर जो है बेन स्टोक्स और महिला क्रिकेटर बेथ मूनी को चुना गया है। तो पिछले एक वर्ष के बेस पे तो बेन स्टोक्स और बेथ मूनी जो कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड से हैं, और दोस्तों ऑल ओवर दस सालों की अगर बात करें एक दशक की तो विराट कोहली। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों, भारत की ओर से ओलंपिक में भाग लेने वाली सबसे कम उम्र की महिला पहलवान कौन है? सोनम मलिक, विनेश फोगाट, अंशु मलिक या फिर साक्षी मलिक। तो सबसे कम उम्र की महिला पहलवान जिन्होंने जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का प्रतिनिधित्व किया वो है सोनम मलिक।
सोनम मलिक दोस्तों जो है उनकी आयु खाली 18 वर्ष है और रजत पदक विजेता भी रही हैं टोक्यो ओलंपिक की जापान में। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली प्रथम भारतीय महिला नाविक कौन है दोस्तों? काफ़ी जो है चर्चाओं में ये क्वेश्चन दोस्तों रहा था कि ऐसी नाविक जिन्होंने जो है एक पहली महिला नाविक जिन्होंने दोस्तों जो है अपने ओलंपिक के लिए भारतीय प्रतिनिधित्व किया है, तो वो कौन है? नेत्रा कुमानन, नाओमी जेम्स, उज्ज्वला राउत या फिर वेदा कृष्णमूर्ति। तो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले प्रथम महिला भारतीय महिला नाविक जो है वो है नेत्रा कुमानन। ये याद रखिए दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हाल ही में BBC Indian sports women of the year का पुरस्कार कोनेरू हम्पी को दिया गया, वे किस खेल से संबंधित हैं? कोनेरू हम्पी काफ़ी सुना सुना आपको नाम लगे, क्रिकेट, फुटबॉल, शतरंज, टेनिस। तो दोस्तों वे संबंधित हैं शतरंज से, तो शतरंज से संबंधित हैं कोनेरू हम्पी, जिनको बीबीसी ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग चैनल, अगर मैं गलत इसकी फुल फॉर्म नहीं बता रहा, तो Indian sports women of the year का पुरस्कार उन्हें दिया गया। हाल ही में वेस्ट इंडीज़ के विरुद्ध टी ट्वेंटी आई क्रिकेट की चौदहवीं हैट्रिक लेने वाले श्रीलंकाई गेंदबाज कौन है? नुवान कुलासेकरा, लसित मलिंगा, अकिला धनंजय या फिर एंजेलो मैथ्यूज। तो चौदहवीं हैट्रिक लेने वाले श्रीलंकाई गेंदबाज जो है वो अकिला धनंजय हैं। इनके अगले ही ओवर में किरण पोलार्ड ने छः छक्के भी लगाए थे, जो कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट के दूसरी बार छः छक्के लगे। पहले स्टुअर्ट ब्रॉड जो कि इंग्लैंड के बॉलर हैं, फास्ट बॉलर हैं, उनकी बॉलों पे छः बॉलों पे छः छक्के लगाए थे युवराज सिंह ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार सात में, जो हमने जीता भी था, पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था वो। तो उस उसके बाद किरण पोलार्ड ने अब जो है दूसरे ऐसे बल्लेबाज हो गए जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में ती छः छक्के लगाए हैं और उससे पहले उन्होंने तीन गेंदों पे तीन विकेट भी लिए। किसने? अकेला धनंजय। तो उनको शायद लगा भी नहीं होगा कि एक अच्छा और एक बुरा दिन मेरा एक साथ ही हो जाएगा, हैट्रिक भी मिल जाएगी और छः छक्के भी लगेंगे। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। एटीपी रैंकिंग में सर्वाधिक समय तक नंबर वन रहने वाला का जो कीर्तिमान है वो किस खिलाड़ी के नाम है? Novak जोकोविच, Roger Federer, Rafael Nadal या फिर एंडी मरे। तो सबसे ज़्यादा नंबर वन रहने का जो अभी तक का कीर्तिमान नया बनाया है वो नोवाक जोकोविच ने बनाया है। जो टेनिस संबंधी जो दोस्तों रैंकिंग होती है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ निर्मित किया गया है? भारत, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या इंग्लैंड? तो भारत में बनाया, आपने सुना भी होगा नाम, नरेंद्र मोदी स्टेडियम गुजरात में दोस्तों ये बनाया गया है, जो कि बैठने, जो लोगों की बैठने की संख्या है, जो काउंटिंग है, उसके हिसाब पे विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। ABN AMRO world tennis tournament 2021 का पुरुष खिताब किसने अपने नाम किया? Andrey Rublev, Rafael Nadal, Roger Federer या फिर डेनियल मेदवेदेव। तो ABN AMRO world tennis tournament का जो पुरुष खिताब जीता है वो आंद्रे रुबलेव ने जीता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। टेनिस प्रतियोगिता अर्जेंटीना ओपन 2021 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? Andy Murray, Diego Schwartzman, David Goffin या फिर रोबर्टो बॉटिस्टा। तो टेनिस प्रतियोगिता अर्जेंटीना ओपन में पुरुष एकल का खिताब जिन्होंने जीता वो है डिएगो श्वार्ट्जमैन।
अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। गोल्फ प्रतियोगिता प्यूर्टो रिको ओपन 2021 का खिताब किसने जीता है? Justin Thomas, Justin Rose, Cameron Smith या फिर ब्रेंडन ग्रेस। तो गोल्फ प्रतियोगिता प्यूर्टो रिको ओपन का जो खिताब जीता है वो जीता है ब्रेंडन ग्रेस ने। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। F I A J C B gold tournament. अब ये F I A J C B क्या है? ये दोस्तों जो स्पॉन्सर्स होते हैं उनका नाम है। जे सी बी एक ओरिजिनली कंपनी आपको पता है, तो स्पॉन्सर्स जो होते हैं उनका नाम भी ऐसे आगे जोड़ा जाता है। जैसे D L F I P L पहले कहते थे, अभी वीवो I P L बोलते हैं, बीच में पेप्सी I P L था। तो ये क्या है, वो स्पॉन्सर्स जो होते हैं जो पैसे देते हैं उस टूर्नामेंट के, वो नाम आगे जुड़ता है। 2021 गोल्ड टूर्नामेंट के बारहवें संस्करण का खिताब किसने जीता है? ज्योति रंधावा, अर्जुन अटवाल, गगनजीत भुल्लर या फिर शिव खन्ना। तो दोस्तों ये जो अवार्ड जीता है वो शिव खन्ना ने जीता है। ज्योति रंधावा जो है पुरुष है, वो महिला नहीं, आप थोड़ा यहाँ ध्यान रखिएगा नाम में। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। पुस्तक advantage India the story of Indian tennis के लेखक कौन है? अनिद्या दत्ता, शशि थरूर, किरण देसाई या फिर अमृता प्रीतम। तो advantage India the story of Indian tennis के जो लेखक हैं वो हैं अनिद्या दत्ता। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। ए आई बी ए यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ, ऑल इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन, और इसमें दोस्तों जो चैंपियंस और दिग्गज समिति के अध्यक्ष के रूप में किस भारतीय मुक्केबाज को नियुक्त किया गया है? तो समिति के अध्यक्ष के रूप में कौन से भारतीय मुक्केबाज नियुक्त हुए हैं? मैरी कॉम, पूजा रानी, सिमरजीत कौर या सोनिया लाथेड़। तो दोस्तों ये है महिलाओं की समिति और इसमें किस महिला जो पुरानी बॉक्सर हैं उनको जो है नियुक्त किया गया, तो वो है दोस्तों मैरी कॉम, जिनके ऊपर मूवी भी बनी हुई है, मैरी कॉम नाम ही है शायद। और प्रियंका चोपड़ा, अगर मैं गलत अनुमान नहीं लगा रहा तो उन्होंने जो है इसमें मुख्य भूमिका अदा की है मैरी कॉम की। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलिया की बेथ मूनी को पछाड़कर आईसीसी टी ट्वेंटी क्रिकेट में नंबर वन बल्लेबाज का स्थान प्राप्त किया है? बेथ मूनी को पिछले एक साल के प्रदर्शन के आधार पर अवार्ड मिला, मैंने शुरुआत में आपको बताया था, ऑस्ट्रेलिया की खिलाड़ी बेथ मूनी। तो दोस्तों कौन सी वो भारतीय बल्लेबाज है जिन्होंने बेथ मूनी को पछाड़कर नंबर वन रैंकिंग हासिल की है? शेफाली वर्मा, पूनम यादव, स्मृति मंधाना या फिर मिथाली राज। तो वो है शेफाली वर्मा, जो कि ओपनिंग बैट्समैन है, अगर मैं गलत नहीं कह रहा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। सौरभ चौधरी और मनु भाकर ने आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप में 10 metre air pistol mixed team event में कौन सा पदक अपने नाम किया है? आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप में स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इन्होंने स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। ईरान के गोलनोश शेब हातो शेब हातोलाही, ये काफ़ी अलग नाम है, और जावेद फोरोगी को हराकर जो है इन्होंने ये स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व कप्तान को भारतीय पेशेवर गोल्फ टूर के बोर्ड में सदस्य के रूप में शामिल किया गया? कपिल देव, राहुल द्रविड़, सचिन तेंदुलकर या फिर महेंद्र सिंह धोनी। तो कौन से पूर्व कप्तान हैं जिन्हें जो है शामिल किया गया है? तो वो है दोस्तों कपिल देव, जिन्हें जो है पूर्व कप्तान है भारत के, आपको पता है वर्ल्ड कप जीता है उन्नीस तो उनको पेशेवर गोल्फ टूर के बोर्ड में सदस्य के रूप में शामिल किया। दोस्तों पड़ोस में बकरियां चिल्ला रही हैं तो आप उनका थोड़ा सा ध्यान उस तरफ मत दीजिएगा, इसमें ध्यान रखने की कोशिश कीजिएगा। काफ़ी सारे साउंड प्रूफ टेक्नोलॉजी यूज़ की है बट इतनी ही मॉडर्न नहीं है कि चलो ये आवाज़ें अंदर नहीं आए, तो आप थोड़ा सा ये पड़ोसी बकरियों की आवाज़ें जो हैं वो दरकिनार कीजिएगा। तो कपिल देव हैं दोस्तों, जिनको जो है पीजीटीआई भारतीय पेशेवर गोल्फ टूर के बोर्ड सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। क्रिकेटर हैं लेकिन गोल्फ भी अच्छा खेलते हैं तो इसीलिए इनको शामिल किया गया। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। भारत के पैरा एथलीट सिंहराज ने 2021 पैरा निशानेबाजी विश्व कप में कौन सा पदक जीत लिया है? रजत पदक, स्वर्ण पदक, कांस्य पदक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सिंहराज ने 2021 पैरा निशानेबाजी विश्व कप में जो पदक जीता वो है दोस्तों गोल्ड मेडल। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। पटियाला में आयोजित चौबीसवें federation cup senior athletics championship में महिलाओं की 100 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक अपने नाम किसने किया है? हिमा दास, पीटी उषा, दूती चंद या फिर धनलक्ष्मी। तो धनलक्ष्मी ने जो है इसमें स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल 100 मीटर दौड़ में अपने नाम किया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हज़ार रन बनाने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन हैं? टी ट्वेंटी आई क्रिकेट की बात हो रही है। महेंद्र सिंह धोनी, सुरेश रैना, रोहित शर्मा, विराट कोहली। तो विराट कोहली, और विराट कोहली मेरे हिसाब से एकमात्र ऐसे बैट्समैन हैं जिनकी तीनों format test cricket, one day international cricket और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट तीनों फॉर्मेट में पचास से ऊपर की एवरेज है। तो दोस्तों ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है जो कि किसी और बल्लेबाज की नहीं, इसीलिए इनको जो है तीनों जो महत्वपूर्ण टीमें जो बनाई थी आईसीसी ने, डेकेड की जो टीमें पिछले दस साल की जो टीमें, उसमें उन्हें शामिल किया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय यानी कि वनडे इंटरनेशनल में सात हज़ार बनाने वाली, सात हज़ार रन बनाने वाली दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर कौन है? और ये लास्ट क्वेश्चन भी है दोस्तों इस वीडियो का। तानिया भाटिया, झूलन गोस्वामी, मिथाली राज या फिर स्मृति मंधाना। तो एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में सात हज़ार रन बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर जो है वो दोस्तों मिथाली राज है, भारतीय क्रिकेट महिला क्रिकेट टीम की कप्तान है। अब इसके इनके नाम जो है एक और रिकॉर्ड भी है, दस हज़ार रन बनाने अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर, दूसरी महिला क्रिकेटर जिन्होंने दस हज़ार रन बनाए इंटरनेशनल लेवल पे, टोटल ऑल ओवर मिला के, और वनडे इंटरनेशनल में सात हज़ार रन सबसे पहले इन्होंने बनाए। बाकी दोस्तों कोई भी अपडेट के लिए मैं बिल्कुल वीडियोस और कम्युनिटी पोस्ट के साथ हाजिर होता रहूँगा, और अगला वीडियो इस महीने के एंड तक आपके पास पहुंच जाएगा। तब तक के लिए दोस्तों तैयारी करते रहिए, सकारात्मक मानसिकता के साथ तैयारी कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।